मरते समय करण से भगवान श्री कृष्ण ने क्या पूछा था? दोस्तों सूर्य पुत्र करण महावीर थे, महादानी थे, हमेशा अपने दिये हुए वचनों का पालन करते थे, सदा ही उन्होंने त्याग किया कभी भी किसी से कुछ नहीं मांगा हमेशा अपने दोनों हाथों सभी को दान देते गए आए लेकिन अधर्म का साथ देने के कारण कुरुक्षेत्र में अर्जुन के हाथों उनका वध हो गया मरने से पहले भगवान श्री कृष्ण और करण के बीच कुछ ऐसी बातचीत हुई थी जिसे सुनकर आप हैरान रह जाएंगे आखिर मरते समय भगवान श्री कृष्ण ने दानवीर करण से क्या पूछा था आज के इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे दोस्तों करण और अर्जुन के निरनायक युद्ध में दोनों ही एक दूसरे के बानों को काटते जा रहे थे इस युद्ध में कभी करण अर्जुन पर भारी पड़ रहे थे तो कभी अर्जुन करण पर भारी पड़ रहे थे उनके युद्ध को देखकर ऐसा लग रहा था मानों यह युद्ध कभी समाप्त ही नहीं होगा लेकिन निप्ती ने तो हमेशा से ही कर्ण के साथ अन्याय किया अब श्राप के कारण उनके रत का पहिया जमीन में धस गया और तो और उनको अपनी विद्या का भी स्मरण ना रहा और यही वह समय था जिसका लाब उठाकर अर्जुन ने अपने अंजली बान से कर्ण का वध कर दिया कर्ण को ऐसे हालात में देख भगवान श्री कृष्ण को बेहत कष्ट हुआ क्योंकि कर्ण भले ही अधर्म के पक्ष से युद्ध लड़े थे लेकिन वे सदा ही धर्म के मार्ग पर चले थे लेकिन वही कर्ण के धराशाई हो जाने से अर्जुन बहुत खुश हो गए थे क्योंकि कर्ण की मृत्यू से दुर्योधन की हार निश्चित हो गई थी कर्ण जब अपने जीवन की अंतिम सांसे ले रहे थे तब अर्जुन कर्ण का अपमान करते हुए भगवान श्री कृष्ण से कहते हैं देखिए माधव जिस कर्ण के युद्ध कौशल का आप हमेशा गुनगान करते थे वह आज मेरे बानों के सामने टिक नहीं सका देखिए वो कैसे मेरे बानों से घायल होकर मृत्यू के द्वार तक पहुँच चुका है अर्जुन की बात सुनकर श्री कृष्ण मुस्कुराते हुए बोले पार्थ कर्ण का वध सिर्फ तुम से नहीं उसके श्राप और मेरी बुद्धी से भी हुआ है अगर मैं और पवन पुत्र हनुमान तुम्हारे रत पर विराजमान नहीं होते तो तुम कर्ण को जीत नहीं पाते कर्ण की दान देने की आदत को पहचानो और इस विजय को उसका दान ही समझो यह सब सुनकर अर्जुन का अभीमान और भड़क गया उन्होंने श्री कृष्ण से कहा अगर कर्ण सच्मुच दानवीर होता तो धर्म उसकी रक्षा करता परंतु ऐसा नहीं है देखिए कर्ण मरने ही वाला है तो कहा गया उसका दानपुर्ण अर्जुन की बात सुनकर भगवान श्री कृष्ण ने एक लीला रचने की सोची उसके उपरांत कर्ण की अंतिम परीक्षा लेने के लिए अर्जुन के साथ ब्राहमन का भेश धारण कर कर्ण के सनमुख पहुँचे उनको देखते ही कर्ण ने उन्हें प्रणाम किया और कहा हे ब्राहमन देव आपका स्वागत है कहिए मैं आपकी क्या सेवा कर सकता हूँ हे अंग्राज मैं तो आपके पास दान की आशा से आया था लेकिन मुझे आपकी स्थिती का ग्यान नहीं था चलिए कोई बात नहीं मैं खाली हाथ ही लोट जाता हूँ दोस्तों कर्ण अपने द्वार से किसी को कभी भी खाली हाथ नहीं लोटने देता था अपने अंतिन समय में भी कर्ण दान देने से पीछे नहीं हटे उन्होंने पास पड़े एक पत्थर से अपने सोने के दान्त पर प्रहार किया और उसे तोड़कर ब्राह्मन को दान देते हुए कहा के ब्राह्मन देव अब मेरे पास दान देने के लिए बस इतना ही है आप हमें स्विकार करें बस इतना ही है आप इसे स्वीकार करें महादानी कर्ण के दान्शी को देख ब्राह्मन रूपी अर्जुन की आखे नम हो गई इसके उपरांत भगवान कृष्ण ने कर्ण की परीक्षा लेने के लिए उनसे कहा हे कर्ण आपका यह स्वर्ण दान्त खून से लत्पत अशुद्ध है और एक ब्राह्मन को ऐसा स्वर्ण दान करना उसका अपमान है मैं इसे स्विकार नहीं कर सकता ऐसे में बुरी तरह घायल करण हिलते डोलते किसी तरह पास पड़े अपने धनुष को उठाकर वरुन्स्त्र चलाया उससे जल की वर्षा होने लगी जिससे करन अपने दान्तों को धोकर पूरी तरह शुद्ध करके उस ब्राह्मन को दान देते हैं करन की दानवीरता को देखकर श्री कृष्ण और अर्जुन हैरान रह गए इसके बाद श्री कृष्ण और अर्जुन ब्राह्मन का रूप छोड़कर अपने रूप में आगए भगवान श्री कृष्ण ने करन से कहा कि महादानी करन मुझे इस बात में कोई संदे ही नहीं था कि तुम किसी को भी खाली हाथ नहीं जाने दोगे तुम्हारे जैसा दाने ना आज तक हुआ है ना तो आगे कभी होगा हे करन तुम्हारे दानों के लिए इस संसार में तुम्हारी कीर्ती सदा अमर रहेगी तो दोस्तों दानवीर करन की दानवीरता के विशय में आपका क्या विचार है अपनी अपनी राय कमेंट बॉक्स में अवश्य ही बताएं और अगर आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगी हो तो आप हमारी इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद